हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ जया, वेलकम टो माई चैनल, कुकिंग विच जया, मेरे चैनल को लाइक करिए, शेर करिए और सब्सक्राइब करिए, और बल आइकन को क्लिक करिए, आपको सब नोटिफिकेशन अपडेट्स होते रहेंगे, आज हम बनाएंगे जीरा रैस, बहुत कर रख लिया है, आप कोई भी चावल ले सकते हैं, घर में जो भी चावल उपलब दो आप उसे ले लिजिए, अब हम शहाजीरा और जीरा को दो मिनिट तक पानी में भीगो कर रख लेंगे, तड़का लगाने के पहले, देखिए ये चमस से मैंने एक चमस जीरा लिया है, और आधा चमस शहाजीरा को बस दो मिनिट तक हम इसे भीगो कर लेना है, अब हम मसाले लेंगे, देखिए मैंने तीन से चार तेजपतर लिया है, एक चार पाच लवंग, एक चार इलाइची, छोटी चमस से आधा चमस मैंने काले मिर्च लिया है, थोड़ा सा दाल चीनी औ और एक स्टार, और एक मीडियम साइज पैच को इस तरह से बारिक लंबे काक्टर ले लीजिए, अब हम गैस अन कर लेंगे, और एक कुकर रख लेंगे, जब वो हलका गरम हो जाए, उसमें एक टेबल स्पून तेल डालेंगे, और एक चमस मैंने गीर डाला है, गीर जरूर निरणे जयरा डाल देए, जो हमने दो मिनित तक भीगूकर रख लिया है, च сами से चान कर पाने निकाल ली है, और जियरา और शरह जयरा डाल कर सिंपर दो मिनित तक इस तक इस मदाश डाल देंगे, और मीडियम फ्लेम पर इसे अलका ब्राउण हुए, तक हम इसे फ्राइ कर के साथ सब कर सकते हैं अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे शहाजीरा और जीरा को हमने जो पानी में भीगो कर डाला है इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा अगर आप इससे डालोगे तो वह तोड़ा जल जाएगा उतना टेस्ट ने आएगा एक बार आ जालके सुनेरे कलर के हो गए हैं बिल्कुल हम इस तरह से चाहिए मैं इस सब मीडियम फ्लेम पर कर रही हूँ अब हम इसमें अद्रक लसून का पेज डाल देंगे मैंने सिरिफ 1 फॉर स्पून अद्रक लसून का पेज डाला है बिल्कुल जादा मध डाले नहीं तो उसका जादा आएगा उतना टेस्ट नहीं रहेगा अब हम इसे दो मिनिट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राइ कर लेंगे इसका कच्छापन पूरी तरह से जाना चाहिए देखिए अद्रक लसून भी अच्छे से फ्राय हो गया है बहुत बढ़िया इसमें टेक्च्चर आ गया है अच्छी तरह से मिला लीजिए अब हम इसे धक कर मीडियम फ्लेम पर दो सिटी आय तक उबाल लेंगे देखिए दो सिटी आ गया है अब हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने के बाद देखेंगे देखिए पूरी तरह से ठंडा हो गया है अब हम इसे एक बार खोल कर देख लेंगे बहुत ही बढ़िया हमारा जीरा राइस बनकर तैयार है देखिए कितने खिले-खिले हमारे चावल बनकर तैयार है मैं आपको एकदम पॉफेक्ट पेशनमेंट से बता रही हूँ एक बा लुकाने के लिए एक दम बारी कटा हुआ हरा धरिया डालकर एक बर आप इसे मिला लीजिए मैं आपको सव करकर बताऊंगी देखिए बहुत ही टेस्टी हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल जीरा राइस बनकर तैयार है जीरा भी हमारा बिल्कुल जला नहीं है और इसका कलर आपको बहुत पसंद आएगा आप इसे कोई भी सब्जी के साथ ले सकते हैं जैसे डाल फ्राय आलू बैंगन की सब्जी या कोई भी सालन जब बने आप इस तरह से जीरा राइस बनाइए और मेरे चैनल को लाइक करिए शेर करिए और सब्सक्राइब करिए और बैल आइकन को क्लिक करिए आपको सब नोटिफिकेशन अपडेट्स होते रहेंगे थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो